Hello friends, welcome to my channel. आज हम बात करने वाले हैं SSC MTS के जो पोस्ट की हम एग्ज़ाम होता है उसके जो इंग्लिश का जो ब्लूप्रिंट है, मतलब Topic wise questions कितने कितने बनते हैं, कैसे क्या होता है, तो आज हम बारे में डिस्कस करेंगे। अगर आप चैनल पर नए हो तो आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब करें, जिससे कि आपको हर एक लेटेस्ट नोटिफिकेशन और उससे रिलेटेड अपडेट सबसे पहले आपको मिल सके। तो हम बात करते हैं अपने इंग्लिश के एग्ज़ाम पर, जो कि एमटीएस में कौन कौन से किस टॉपिक से कितने क्वेश्चन आते हैं। SSC MTS Havaldar post में जो निकली हुई है। इंग्लिश में ये ईडियम एंड फ्रेसेस से कम से कम दो क्वेश्चन आते हैं, और क्लोज टेस्ट से बात करें तो फाइव क्वेश्चन आते हैं। क्लोज टेस्ट में वही होता है, एक पैसेज की तरह होता है, लेकिन पैसेज के अंदर ही फिल इन द ब्लैंक्स जैसे गैप होते हैं, हमारे को उसे फिल करना पड़ता है, यही क्लोज टेस्ट होता है। और बात करें स्पॉटिंग एरर की, तीन क्वेश्चन स्पॉटिंग एरर जिसमें हमारे को सेंटेंस में से एरर फाइंड करना पड़ता है। और फिलअप्स की, फिल इन द ब्लैंक्स आते हैं, तीन question fill in the blanks से आते हैं SSC MTS के एग्जामिनेशन में। और वन वर्ड सब्सटीट्यूशन तीन क्वेश्चन आते हैं इंग्लिश में। करेक्ट और मिसपेल्ड वर्ड से कम से कम दो क्वेश्चन आते हैं। और इम्प्रूवमेंट ऑफ सेंटेंस, मतलब सेंटेंस दिया होगा उसके नीचे फिल इन द ब्लैंक्स करके दिया होगा और करेक्ट करना होगा हमारे को, वो एरर होगा उसको हमारे को करेक्ट करना पड़ेगा। इससे रिलेटेड तीन क्वेश्चन आएंगे। और बात करें ये एंटोनियम और सिनोनियम की, तो सिनोनियम्स ऑलमोस्ट टू आएंगे और एंटोनियम्स भी टू आएंगे। टोटल ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन आएंगे जो कि ट्वेंटी फाइव मार्क्स के होंगे। और ये था SSC MTS का इंग्लिश का जो ब्लूप्रिंट था। बाकी और सभी लेटेस्ट सभी बाकी सभी एग्ज़ाम के ब्लूप्रिंट ऐसे ही पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक ज़रूर करें। Thanks for watching this video.